हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी स्टूडेंट जानते हैं, दिसंबर 2023 का एग्जाम चल रहा है। आज आपका 9 दिसंबर था और अभी से थोड़ी देर पहले आपका MA History MHI-02 का एग्जाम खत्म हुआ है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में आज के क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करेंगे कि किस तरह का क्वेश्चन पेपर आया हुआ था, क्वेश्चन के पैटर्न क्या थे और उनके आंसर किस तरह से लिखा जाना था। सबसे पहले अगर मैं क्वेश्चन पेपर को आपको समझाऊं तो 3 घंटे का टाइम मिला था सॉल्व करने के लिए, 100 नंबर का टोटल पेपर था। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपको हमेशा याद रखना है कि 500 वर्ड के अंदर में ही आपको अपना आंसर कंप्लीट करना है 20 नंबर के क्वेश्चन का। यहाँ पे अगर हम अपने पहले क्वेश्चन को देखें तो पहले क्वेश्चन में पूछा गया उदारवादी राज्य की अवधारणा पर एक टिप्पणी लिखिए। क्वेश्चन इजी है, जब भी आप इस तरह के क्वेश्चन को लिख रहे हो तो जो भी इतिहासकार है उनका नाम जरूर यूज करें। जैसे उदारवादी इतिहासकारों की अगर हम बात करें जिन्होंने उदारवादी राज्य का अवधारणा पेश किया तो उसमें रूसो का नाम आता है, हॉब्स का नाम आता है, लॉक का नाम आता है, जॉन स्टुअर्ट मिल का नाम आता है, जे एस मिल का नाम आता है। तो कई सारे इतिहासकार है जिन्होंने उदारवादी राज्य की अवधारणा पेश करी। अगर आप उदारवादी राज्य के अंदर में बात करोगे कि उदारवादी राज्य की अवधारणा है क्या, तो इसके अंदर में लोगों के कल्याण के बारे में बात की गई, ठीक है, कि लोगों का कल्याण किस तरीके से हो सकता है, नागरिकों का अधिकार कैसे मिल सकता है, ठीक है, अधिकतम स्वतंत्रता के समर्थक के तौर पे जाने गए कि लोगों को ज्यादा से ज्यादा स्वतंत्रता दी जानी चाहिए, इनका ये मानना था। साथ ही साथ आप देखोगे कि एक जो समानता का सिद्धांत होता है ना, एक कल्याणकारी राज्य के अंदर में कि सभी लोग इक्वल हैं, उसके भी ये पक्षधर के तौर पे देखे जाते हैं। अगर आप देखोगे हॉब्स ने अपनी बुक लिखी थी, उसके अंतर्गत भी सामाजिक समझौते और राज्य की उत्पत्ति किस तरीके से होता है, एक निरंकुश राज्य किस प्रकार से बनता है, उसके बारे में बात किया था। जॉन स्टुअर्ट मिल भी एक व्यक्तिवादी दार्शनिक थे, ठीक है, और साथ ही साथ वो उदारवादी राज्यों के जो विचारक थे उसके सपोर्टर भी माने जाते थे। उन्होंने एक व्यक्ति की गौरवशाली गरिमा किस तरह से रक्षा की जाती है, एक स्वतंत्रता के संबंधित अधिकार किस तरह से रहता है, एक व्यक्ति का अधिकार का क्या प्रोस्पेक्टिव है, अधिकार का क्या मतलब है, उसकी यहाँ पे वकालत करते हैं कि एक व्यक्ति के लिए अधिकारों का क्या इंपॉर्टेंस है, इसके बारे में बात करते हैं। तो इस तरीके से जो भी इतिहासकार रहे, चाहे रूसो की बात करो, चाहे हॉब्स की बात करो, चाहे जॉन स्टुअर्ट की बात करो, जे एस मिल की बात करो, ठीक है, लॉक की बात करो, तो इन सभी इतिहासकारों के कॉन्सेप्ट जो थे, किस तरह की अवधारणा थी राज्य के उदारवादी सिद्धांत को लेकर, इसको आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो और प्रॉपर आपको नंबर मिल जाएगा। सुबह मैंने जो वीडियो डाला था इंपॉर्टेंट लेसन्स को लेकर, उसके अंदर में भी मैंने आपको राज्य के सिद्धांत वाला चैप्टर का बताया था कि इसमें क्वेश्चन बनकर आता है और ये क्वेश्चन आया भी आपका। अगर आपने सुबह का वीडियो देखा होगा और पढ़कर गए होगे तो आपने ये क्वेश्चन करके आए होंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। अगर क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखें तो यहाँ पे पूछा गया आधुनिक विश्व में नौकरशाही की अवधारणा को व्याख्यात कीजिए और नौकरशाही के विभिन्न रूप क्या है इसके बारे में बताइए। ये वाला क्वेश्चन भी मैंने सुबह के वीडियो के अंदर में बताया था कि ये वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है और इसमें से क्वेश्चन बनकर आता ही है। देखो, अगर मैं नौकरशाही के बारे में बात करूं तो नौकरशाही व्यवस्था है क्या, तो ब्यूरोक्रेट सिस्टम को हम नौकरशाही व्यवस्था के तौर पे देखते हैं। ब्यूरोक्रेट सिस्टम होता क्या है, तो देश की एक तरह से जान होता है, ठीक है, देश के अंदर में क्या चल रहा है, किस तरह की व्यवस्था है, किस तरह से सुचारू रूप से चलनी चाहिए व्यवस्था, उसको लेकर हम यहाँ पे नौकरशाही व्यवस्था के तौर पे उसको जानते हैं। तो नौकरशाही व्यवस्था क्या होता है कि कोई भी गवर्नमेंट ने कोई भी रूल रेगुलेशन बनाया तो लोगों तक वो रूल रेगुलेशन कैसे पहुंचेगा, रूल रेगुलेशन जो भी है, नियम कानून किस तरह से इंप्लीमेंट होगा और उसके ऊपर वर्क किया जाएगा, ये नौकरशाही का काम होता है, ब्यूरोक्रेट्स का काम होता है। आधुनिक विश्व में अगर नौकरशाही को देखा जाए तो एक तरह से मान के चलो आपके शरीर में ना ऑक्सीजन का काम करती है, और ये जो ब्यूरोक्रेट सिस्टम है ना आपके शहर में, आपके देश के अंदर में ऑक्सीजन का काम करती है, जिससे पूरी तरीके से आपका देश सुचारू रूप से चल सके। और मूलभूत आवश्यकताओं में से एक है ब्यूरोक्रेट सिस्टम, ये माना जाता है। अगर किसी देश के अंदर में ब्यूरोक्रेट सिस्टम नहीं है तो उस देश को सही तरीके से सुचारू रूप से चलाया नहीं जा सकता। ठीक है, साथ ही साथ अगर आप ये समझोगे कि चाहे आपका लोकतंत्र हो, चाहे तानाशाही व्यवस्था हो, चाहे राजतंत्र हो, किसी भी तरह की व्यवस्था के अंदर में नौकरशाही बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर मान लो तानाशाही व्यवस्था भी है ना, तो जो तानाशाही वो तो डायरेक्टली आपके घर पे जाके कोई रूल इंप्लीमेंट नहीं करेगा ना, उसको अपने रूल रेगुलेशन के लिए, कोई नियम कानून के लिए किसी ना किसी व्यक्ति को अपॉइंट करना पड़ेगा जो उस रूल रेगुलेशन को आपके घर तक अपॉइंट करवाएगा, आपको जबरदस्ती मनवाएगा। ठीक है, सपोज फॉर एग्जांपल समझ के चलो कि लॉकडाउन आया, जो मैंने सुबह भी एग्जांपल दिया था आपको, लॉकडाउन आया, कोरोना वायरस आया, लॉकडाउन लगाया गया, तो लॉकडाउन के लिए क्या नरेंद्र मोदी घर घर तक जाके नहीं किया ना उन्होंने, सबको घर के अंदर में रहो ऐसा उन्होंने रिक्वेस्ट तो किया ही किया, साथ में वो घर पे जा जाके बंद तो नहीं कर पाया ना, उसके लिए वहां पे आर्मी को उतारा गया, उसके लिए फौज को उतारा गया, जो भी अफसर थे उनको उतारा गया जो इस चीज को इंप्लीमेंट करा सके। तो सेम चीज यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है नौकरशाही व्यवस्था के अंतर्गत। अगर आप तानाशाही राज्य की भी बात करोगे तो वहां पे भी सेम पैटर्न यहाँ पे फॉलो किया गया। ठीक है, तो नौकरशाही व्यवस्था क्या है, किस तरीके से वो यहाँ पे बताओगे। और नौकरशाही के विभिन्न रूपों की अगर बात की जाए ना, तो किस कंट्री के अंदर में किस तरह का है, जैसे फ्रांस का देखोगे तो आरंभिक जो नौकरशाही व्यवस्था थी काफी कमजोर मानी गई, ब्रिटेन का किस तरह का नौकरशाही व्यवस्था था, रूस का किस तरह का नौकरशाही व्यवस्था, तो वो यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे। और दोनों ही जो क्वेश्चन है ना, यहाँ पे दो पार्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया है, दोनों को मैंने बोला था मॉर्निंग के अंदर में ये क्वेश्चन बनते हैं इस चैप्टर के अंदर में, आपको इसको पढ़कर जाना है और आ जाएगा, और ये आया भी हुआ था। यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में पूछा गया राष्ट्र क्या है और किसी राष्ट्र के राष्ट्रों का निर्माण किस प्रकार से होता है, इसके बारे में क्वेश्चन बना। देखो राष्ट्र होता क्या है, तो लोग किस जगह पे रहते हैं, उसकी सीमाएं क्या हैं, उससे मिलकर एक राष्ट्र बनता है। जिस जगह पे आप रहते हो, अगर मान लो आप किसी जगह पे चले गए, पचास सौ पांच सौ लोगों के साथ में हो और आपने एक बाउंड्री तय कर ली कि ये वाला जो क्षेत्र है इस तरीके से ऐसे है, तो वो क्षेत्र जिस क्षेत्र के अंतर्गत आप रह रहे हो, जो सीमा के अंतर्गत रह रहे हो, वो राष्ट्र कहलाएगा। राष्ट्रों का निर्माण किस प्रकार से होता है, तो इस राष्ट्रों को निर्माण को लेकर ना अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग आइडियोलॉजी रखी। जैसे कुछ इतिहासकारों का मानना था कि राष्ट्रों का निर्माण इच्छा शक्ति से होता है। लोगों की अगर इच्छा शक्ति है कि हमें राष्ट्र में रह रहे हैं तो राष्ट्र का निर्माण होता है, अगर इच्छा शक्ति नहीं तो नहीं होता है। ठीक है, तो लोग किस तरह से, क्या उनकी आइडियोलॉजी है एक राष्ट्र को लेकर, उस उससे जुड़ा हुआ यहाँ पे एक माना जाता है कि क्या उनकी आइडियोलॉजी है, अवधारणा क्या है। अगर 50 लोग इस जगह पर रह रहे हैं और सभी की मानसिकता या आइडियोलॉजी ये है कि ये एक राष्ट्र है, ठीक है, हमें एक राष्ट्र का निर्माण करना है, तो एक राष्ट्र का निर्माण होता है। इस तरह का इतिहासकारों का मानना है। कुछ इतिहासकार का मानना है कि राष्ट्र का निर्माण मानव की ना पवित्र इच्छा शक्ति से होता है कि अगर उनकी जो इच्छाएं हैं ना, अगर सही है, चीज़ें सही है, तो वही राष्ट्र का निर्माण हो सकता है। तो अलग अलग इतिहासकारों ने अलग अलग आइडियोलॉजी दिया। मेनली राष्ट्र के निर्माण के लिए ना सीमाओं की जरूरत होती है, एक भू क्षेत्र की जरूरत होती है, भू क्षेत्र की एक प्रॉपर एक सीमा की जरूरत होती है कि इस तरीके से ये पूरा एरिया है राष्ट्र के अंतर्गत आता है और इस तरीके से राष्ट्र का निर्माण होता है। ये क्वेश्चन भी मैंने बताया था आपको कि राष्ट्रवाद या राष्ट्र वाला जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में आता है और इस बार आया हुआ था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, जहां पे पूछा गया पूंजीवादी औद्योगिकरण की प्रक्रिया में तकनीक की भूमिका क्या है। अब देखो पूंजीवादी औद्योगिकरण को देखोगे ना तो आधुनिक विश्व के अंदर में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है विकास के लिए। पूंजीवादी औद्योगिकरण के कारण से तकनीक का विकास हुआ, विज्ञान का विकास हुआ, नए औजार, नए तकनीक, नए चिकित्सा पद्धति, नए संचार पद्धति का विकास हमें देखने के लिए मिलता है। ठीक है, क्षेत्र में किस तरीके से विकास हो रहा है, पूंजीवादी औद्योगिकरण मतलब क्या, इंडस्ट्रीज लगाए जाना, नए नए तकनीक को बनाया जाना और उसके आधार पर कंट्री का विकास करना। ठीक है, ये यहाँ पे हम बताते हैं। आज देखो औद्योगिकरण लग रहा है पूंजीवादी कारण, पूंजीवादी औद्योगिकरण के कारण से क्या हो रहा है, रोजगार मिलता है लोगों को, रोज लोगों के जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो सुधार होती है। ठीक है, और भी बहुत सारी चीजें वहां पे इंपैक्ट करती हैं। तो किस तरीके से औद्योगिकरण प्रक्रिया है, जो तकनीक की क्या भूमिका रहती है औद्योगिकरण प्रक्रिया के अंदर में, उसको यहाँ पे बताना है। अगर औद्योगिकरण प्रक्रिया के अंदर में तकनीक है ही नहीं तो उसको हम औद्योगिकरण कह ही नहीं सकते। तकनीक के कारण से उसे औद्योगिकरण कहते हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन कहते हैं, और उसे पूंजीवाद इसलिए क्योंकि वो पैसे के बल पे ही चल रहा है पूरा। ठीक है, तो इसलिए पूंजीवादी औद्योगिकरण। ये वाला चैप्टर भी मैंने आपको मॉर्निंग में बताया था कि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर, इसको जरूर पढ़ के जाइएगा, इसमें से क्वेश्चन बनकर आता है। अगर अभी भी ना जो स्टूडेंट वो वीडियो देखेगा ना मॉर्निंग वाला, और जिसने ये क्वेश्चंस को छोड़कर आए हैं, जितने भी मैंने करवाया था मॉर्निंग में, तो वो बड़ा पछताएगा कि यार ये वाला तो सर ने बोला था कि इसमें से आएगा, इसमें से आएगा, आपने नहीं पढ़ा, वो गया। ठीक है, तो मैं जो बोलता हूँ ना उसको किया करो, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। साथ ही साथ जिन स्टूडेंट्स ने लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखी होगी उनका भी पेपर बहुत अच्छा गया होगा, क्योंकि उसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन बनकर आए थे और ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन मैंने करवा रखा था, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं बता पाओगे आप कि ये वाला मैंने नहीं करवा रखा था। ठीक है, अब सबसे पहले यहाँ पे बताऊं आपको क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर में तो टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन है जो मुझे पसंद नहीं करना, बट नॉर्मली अगर देखा जाए तो उत्तर आधुनिकतावाद क्या होता है। आधुनिकतावाद के बाद का मैंने आपको मॉर्निंग के वीडियो में, कल के वीडियो में बताया था आपको कि अगर किसी वर्ड के आगे पूर्व लग जाए और किसी वर्ड के आगे में उत्तर लग जाए तो उसका मतलब क्या होता है। पूर्व लगने का मतलब होता है कि उससे पहले का समय, और उत्तर लगने का मतलब होता है उसके बाद का समय। तो जो आधुनिकतावाद, आधुनिकतावाद था ना, जो आधुनिक समय चल रहा था, मॉडर्नाइजेशन चल रहा था, उसके बाद का जो टाइम पीरियड था उत्तर, ठीक है, उसके बाद के समय किस प्रकार का रहा, ये आपको यहाँ पे टिप्पणी में लिखना है। ठीक है, प्रभु बुद्धिजीवियों द्वारा धर्म की आलोचना किस प्रकार से की गई, वैश्वीकरण होता क्या है, ग्लोबलाइजेशन। ठीक है, ग्लोबलाइजेशन के बारे में तो आप आराम से लिख सकते हो। तो दो टिप टॉपिक है, तो आप यहाँ पे आप उत्तर आधुनिकतावाद और वैश्वीकरण के बारे में लिख सकते हो। कल्याणकारी राज्य या फिर कल्याणकारी नीतियां क्या होती हैं, जो लोगों के भलाई के लिए बनाई जाती हैं, तो उसको हम कल्याणकारी राज्य के तौर पर देखते हैं, कल्याणकारी नीतियों के तौर पर देखते हैं। तो यहाँ पे आप इसको डिफाइन करके लिख सकते हो। ठीक है, easy chapter, easy question paper था, बहुत ही ईजी, मतलब बच्चों को खेल जैसा था। इतना ईजी अगर आया होता पहले भी तो मजा आ जाता, पिछले साल से मुकाबले में बहुत ईजी क्वेश्चन पेपर आ रखा था।
क्वेश्चन नंबर सिक्स जहां पे हम बात करें तो साम्राज्यवाद विभिन्न साम्राज्यवाद संबंधित विभिन्न विचारधाराओं की चर्चा कीजिए। अब देखो सामंतवाद साम्राज्यवाद को अगर देखोगे, इस वाले चैप्टर को भी मैंने बोला था कि साम्राज्यवाद का चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इसको करिएगा। साम्राज्यवाद का मतलब होता क्या है कि अपनी सीमाओं का विस्तार करना। दो वर्ड आपको हमेशा याद रखने हैं। एक होता है आपका साम्राज्यवाद, जिसके अंदर में सीमाओं का विस्तार किया जाता है। आपका जो सीमा क्षेत्र है ये वाला पहले था, अब उसको बाद में ऐसे ऐसे करके ये वाला बढ़ा दिया गया, फिर बाद में ये बढ़ा, फिर ये बढ़ा, तो इस तरह से जो सीमाओं का विस्तार हो रहा है ना, इसको हम साम्राज्यवाद कहते हैं। ठीक है, पहले कोई व्यक्ति इतने जगह में रहता था, फिर उसने इधर का जब जगह कब्जा कर लिया, फिर इधर का कर लिया, फिर इधर का कर लिया, तो इस जो इस तरह से जो सीमाओं का विस्तार होना है, इसको हम साम्राज्यवाद कहते हैं। पर अगर कोई व्यक्ति किसी के ऊपर जाकर, ठीक है, किसी के ऊपर जाकर वहां पर अपना अधिकार जमाना शुरू कर देता है, अपना आधिपत्य जमाना शुरू कर देता है, तो उसको हम उपनिवेशवाद कहते हैं। तो साम्राज्यवाद के अंदर में कौन कौन सी विचारधारा है, किस इतिहासकार का क्या मानना है, किस इतिहासकार ने क्या तर्क वितर्क दिए यहाँ पे साम्राज्यवाद को लेकर, किस तरह से साम्राज्यवाद का फैलाव हुआ। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी साम्राज्यवाद के तौर पे, डच हो गया, पुर्तगाल हो गया, जो इस तरह की कंपनियां थी ना जो यूरोप से आई थी, तो उन्होंने साम्राज्यवाद के सबसे बड़े उदाहरण हमें देखने के लिए मिल जाते हैं उनके अंतर्गत। ठीक है, समझ में आता है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे अगला क्वेश्चन आपका आता है शीत युद्ध से रिलेटेड, इजी क्वेश्चन है। शीत युद्ध से आप क्या समझते हैं और इसने वैश्विक राजनीति में किस प्रकार प्रभावित किया। ट्वेल्थ का क्वेश्चन उठाकर डाला ये वाला, तो एकदम सेम ट्वेल्थ का है, इससे ज्यादा चेंज नहीं किया उसने कुछ भी। शीत युद्ध होता क्या है सबसे पहले अगर समझे तो, शीत युद्ध एक इस प्रकार का युद्ध होता है जो मस्तिष्क से लड़, से लड़ा जाता है, मस्तिष्क के अंदर लड़ा जाता है, रक्त रहित युद्ध होता है, ठीक है, रक्त रंजित युद्ध होता है, उसके अंदर में कोई खून खराबा नहीं होता। ठीक है, ऐसा नहीं कि खून खराबा हो रहा है आप जाके गन से बारूद से लड़ रहे हो, मस्तिष्क से लड़ा गया युद्ध को हम शीत युद्ध कहते हैं, मस्तिष्क के अंदर लड़ा गया युद्ध को हम शीत युद्ध कहते हैं, और रक्त रंजित युद्ध को हम शीत युद्ध कहते हैं, रक्त रहित युद्ध को हम शीत युद्ध कहते हैं। तो कई सारे यहाँ पे डेफिनेशन आपको मिल जाएगा। शीत युद्ध के अंदर में ना, जैसे आपने देखा होगा दो घर के अंदर में आपकी गली मोहल्ले में लड़ाई होती होगी, एक आंटी इधर से ना घर के बाहर गली पे खड़ी होकर अपने गेट पे खड़ी होकर गाली गलौज दे रही होती है, पूरा सुना रही होती है, दूसरी आंटी अपने गेट पे खड़ी होकर सुना रही होती है। अब दोनों के अंदर में इतनी हिम्मत नहीं है कि दोनों ना उतर जाओ सामने में और एकदम बाल वाल पकड़ के पीटना शुरू कर दे दूसरों को, ऐसा हिम्मत नहीं है। इसका मेन रीजन है क्या ना, अगर उस तरह से करेंगे तो लड़ाई बढ़ जाएगी, दोनों के पास पावर है, ठीक है। तो दोनों क्या करती है ना, अपना एक सीमा तय कर लिया और इस सीमा से ना मन मन में लड़ रही होती है प्रॉपर तरीके से। वो थोड़ा अलग हो गया, प्रैक्टिकली चले गए हम, बट इसी तरह के युद्ध को हम यहाँ पे शीत युद्ध के तौर पे देखते हैं। शीत युद्ध का सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको दिखेगा सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जो अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में हुआ, ठीक है, जहां पे हर सेकंड ऐसा लग रहा था कि अब तो लड़ाई हो जाएगा, अब तो लड़ाई होगा ही होगा। और जो इस तरह का वॉर देख रहे होते हैं ना गली के एंटीओ वाला, उनको भी देखने वाले को ये लगता है अब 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 निकलेगी एंटीओ वाली और मारेगी पकड़कर, बालों खींच के मारेगी, पर चूक जाते हैं, ठीक है।
तो इस तरह का जो होता है ना स्थिति, जहाँ पे लड़ाई होते होते रह जाती है और लग रहा होता है कि अब होने वाला है, अब होने वाला है, कोई बड़ा मेजर रीजन बनेगा जिसके कारण से लड़ाई होगा, बट चूक जाता है, तो उसी स्थिति को हम यहाँ पे शीत युद्ध कहते हैं कि कभी भी लड़ाई हो सकता है, ठीक है। वैश्विक राजनीतिक में किस प्रकार से प्रभावित किया? अब देखो वैश्विक राजनीति में अगर आप देखोगे ना तो ट्वेल्थ का पूरा क्वेश्चन उठा के डाला है, क्यूबा इंपैक्ट आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है, इराक जैसे वॉर देखने के लिए मिल जाते हैं आपको, साथ ही साथ और भी छोटे मोटे कई सारे वॉर आपको देखने के लिए मिलते हैं। परमाणु हमले जैसी स्थिति बन जाती है जहां पर ऐसा लगता है कि नेक्स्ट सेकंड कभी भी परमाणु हमला हो सकता है। लो देशों के सामने में चयन करने की समस्या आ गई थी उस समय कि भैया आप किस गुट के साथ में जा रहे हो, अमेरिका के साथ में जा रहे हो, सोवियत संघ के साथ में जा रहे हो, ठीक है, ये समस्या आ गई थी भारत जैसे देशों के सामने जो नए नए देश आजाद हुए थे तो उन्होंने गुट निरपेक्ष का रास्ता चुना था। तो इस तरह की चीजें आपको देखने के लिए मिलती हैं। राजनीतिक इंपैक्ट वैश्वीकरण के अंदर में आपको ये देखने के लिए मिल जाता है। और युद्ध जैसी स्थिति, शांति नहीं रहता, हथियारों की होड़ शुरू हो जाती है, भैया मैं पावरफुल हूं ज्यादा तो मैं ज्यादा हथियार बनाऊंगा, वो ज्यादा पावरफुल है वो ज्यादा हथियार बनाएगा, ठीक है, हथियारों की होड़ शुरू हो गई, परमाणु हथियारों की होड़ शुरू हो गई। तो ये एक युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है विश्व के अंदर में शीत युद्ध के दौरान। ये आपको यहाँ पे बताना था। Question number seven, easy question, बहुत ईजी बच्चों वाला, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। अगर क्वेश्चन नंबर एट को देखोगे तो ये वाला क्वेश्चन भी मैंने आपको बोला था कि ये वाला क्वेश्चन इजी है और ये वाला मैंने आपको डिटेल में बताया भी था। रूस की क्रांति, रूस की अक्टूबर क्रांति, देखो मैंने ये बोला था ना सुबह में कि अलग अलग नाम आते हैं। देखो जिस जिस बच्चे ने, जो अभी स्टूडेंट यहाँ पे वीडियो देख रहा है ना, वो जरूर बताए कि मैंने ये क्वेश्चन बताया था कि नहीं। मैंने ये भी बोला था अलग अलग नाम आते हैं। रूस की क्रांति के ना कई सारे नाम है, बोल्शेविक क्रांति, रूस की क्रांति, लाल क्रांति, खूनी क्रांति, अक्टूबर की क्रांति, किसान मजदूरों की क्रांति, 1917 की क्रांति, तो कई सारे नामों से पूछा जाता है। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे थे ना जिन्होंने देखा अक्टूबर की क्रांति पूछ रहे हैं तो बोले यार अक्टूबर की क्रांति तो पता नहीं है, भारत के अंदर में कोई अगस्त की क्रांति हुई थी तो अक्टूबर वाली पता नहीं है, रूस में पता नहीं कब चले गए, छोड़ो उसको, छोड़ दो। तो बहुत सारे क्वेश्चन छोड़ कर आए ये क्वेश्चन, जबकि ये बच्चों वाला क्वेश्चन था। रूस की क्रांति पर टिप्पणी लिखी है, तो यहाँ पे शुरुआत इस तरह से करोगे भैया कि जार का शासन था, 1917 का टाइम पीरियड था, उसके बाद जो किसान थे एक विचारधारा आई रूस के अंदर में, सोवियत संघ के अंदर में विचारधारा आई है, वो विचारधारा को हम साम्यवाद या समाजवाद कहते हैं, जिसके अंदर में किसान और मजदूरों की बात की जाती है और सब समान है, इक्वल है, इस विचारधारा को आगे बढ़ाया जाता है। और उसी के बेसिस पे रूस के अंदर में 1917 के अंदर में एक तख्ता पलट का दौर शुरू होता है और रूस के अंदर में 1917 की क्रांति होती है, जिसे हम बोल्शेविक क्रांति बोलते हैं, अक्टूबर की क्रांति भी बोलते हैं, खूनी क्रांति भी बोलते हैं, लाल क्रांति भी बोलते हैं, रूस की क्रांति भी बोलते हैं। तो इस तरीके से आप इसको डिफाइन करके लिख सकते थे। एक अच्छा क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन जिसको आप यहाँ पे लिख सकते थे। क्वेश्चन नंबर नाइन, अल्प विकास क्या है? अल्प विकास इजी क्वेश्चन है भैया। अल्प विकास होता क्या है? तो अल्प विकास मतलब होता क्या है? तो जैसे देश, एक वर्ल्ड बैंक के द्वारा, मैंने ये वाला क्वेश्चन भी ना सुबह आपको बताया था, अगर आपने सुबह वाली वीडियो देखा है ना, बार बार मैं बोल रहा हूँ, तो आप सोचोगे आपसे ज्यादा लक्की पर्सन कोई नहीं है।
वर्ल्ड बैंक के द्वारा एक पैमाना तय किया गया। पैमाना क्या था भैया कि भैया अगर मान लो कोई देश ये चीज फुलफिल करता है तो वो अल्प विकसित देश नहीं रहेगा, अगर वो फुलफिल नहीं कर रहा है तो वो अल्प विकसित देश है। ठीक है, क्या पैमाना था? तो साक्षरता दर भैया, एजुकेशन दर ना, ठीक है, एजुकेशन दर अच्छा होना चाहिए, हेल्थ दर अच्छा होना चाहिए, ठीक है, हेल्थ अच्छा होना चाहिए, जो फर्टिलिटी रेट होता है ना, प्रजनन दर, ठीक है, वो सही होना चाहिए। तो ये सारी चीजें तय की गई थी। और भी बहुत सारी चीजें इसके अंदर में, गरीबी, भुखमरी, ये सारी चीजें आ जाती हैं। तो उस तरह से किस तरह का आपके घर, आपके देश के अंदर में व्यवस्था है उसको लेकर यहाँ पे कहा जाता है। अल्प विकास को समझने के विभिन्न दृष्टिकोण की चर्चा कीजिए। अब विभिन्न दृष्टिकोण मतलब ये अल्प विकास का जो कॉन्सेप्ट है ना, वर्ल्ड बैंक के द्वारा लाया गया। ठीक है, वर्ल्ड बैंक ने बोला कि अगर आपके देश में ये चीजें हैं तो आप अल्प विकसित देश हो, अगर आपके देश में ये चीजें नहीं हो तो आप अल्प विकसित देश नहीं हो। भारत विकासशील देशों के अंतर्गत आता है, पर बहुत सारे अफ्रीका के जो आपको देश मिलेंगे वो अल्प विकसित देश के अंतर्गत जाना जाते हैं, क्योंकि वहाँ के जो एजुकेशन सिस्टम है, चाहे हेल्थ सिस्टम है, चाहे प्रजनन दर है, चाहे बाकी चीज़ें हैं, वो बहुत ख़राब आपको देखने के लिए मिलेगा, जिसके कारण उनको अल्प विकास की श्रेणी में डाला जाता है। ठीक है, समझ में आता है। तो ईजी क्वेश्चन था, लिख सकते थे, बताया हुआ था। क्वेश्चन नंबर टेन की ओर अगर हम जाएं तो टिप्पणी बेस वाला क्वेश्चन था, मुझे पसंद नहीं है लिखना, बट अगर मैं लिख रहा हूं इसके अंदर में तो उपनिवेशवाद का आधारभूत लक्षण क्या है, किस तरीके से उपनिवेशवाद होता है, अभी मैंने बताया था। साम्राज्यवाद क्या है, उपनिवेशवाद क्या है, तो उपनिवेशवाद को आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो इजिली। एक रूपता के संबंधित क्या है, मतलब एक रूपता की बात कर लो, ठीक है, और या फिर एक यहाँ पे देखो क्वेश्चन को ना वर्ड के साथ खेला गया, वर्ड गेम खेला गया है। एक रूपता या एक ध्रुवीय, एक ध्रुवीयता क्या होता है, ठीक है, ये वाला चैप्टर मैंने आपको बताया था मॉर्निंग में, एक ध्रुवीयता क्या होता है, बहुध्रुवीयता क्या होता है, दो ध्रुवीयता क्या होता है, ठीक है, तो यूनिपोलरिटी क्या होता है, तो ये यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है, समझ में आता है। फ्रांसीसी क्रांति और इसकी सांस्कृतिक धरोहर क्या है, ये वाला क्वेश्चन ही मैंने आपको बताया था मॉर्निंग में। फ्रांसीसी क्रांति किस प्रकार से हुई, अधिकारों की मांग किस तरह से शुरू होती है, ठीक है, मजदूरों को लेकर क्या राइट्स दिए जाते हैं, वोटिंग राइट्स का क्या शुरुआत होता है, ये पूरा मैंने आपको मॉर्निंग में बताया था। तो ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ पे सेम उठाया गया है। जनसंख्या परिवर्तन और माल्थस का सिद्धांत यहाँ पे पूछा गया है, तो जनसंख्यिकी परिवर्तन का क्या इंपॉर्टेंस है, किस तरह से होता है, ठीक है। जनसंख्यिकी परिवर्तन मतलब कि अगर आपके घर में हेल्थ सिस्टम अच्छा है तो आपका जनसंख्या बढ़ेगा, जनसंख्या बढ़ेगा। एजुकेशन सिस्टम अच्छा है तो लोग जागरूक होंगे, जनसंख्या बढ़ेगा या घटेगा, जो भी चीज़ है, ठीक है। आपके घर में भुखमरी नहीं है तो जनसंख्या बढ़ेगा, लोगों की स्वास्थ्य दर अच्छा रहेगा तो जनसंख्या बढ़ेगा। तो किस तरह का जनसंख्या परिवर्तन होता है, क्या रीजंस होते हैं परिवर्तन के, क्या इंपैक्ट रहते हैं। परिवर्तन का एक रीजन ये भी रहता है कि विस्थापन कितने लोग कर रहे हैं, किस तरह से लोग विस्थापित हो रहे हैं, तो ये भी एक मेजर रीजन के तौर पर देखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका आज का क्वेश्चन पर हमने डिस्कस किया। यहाँ पे मुझे कमेंट करके बताइए कि कितने स्टूडेंट्स थे जो वीडियो देख कर गए थे हमारी और उसके बाद क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करके आए थे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन उन्होंने सॉल्व किया है, ठीक है। ये मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पे वीडियो एंड करूँगा। रिक्वेस्ट यही रहेगा आप सभी व्यूअर्स से, अगर आप हमारी वीडियोस को देख के जा रहे हैं तो अपना प्यार जरूर हमारी वीडियोस पे बरसाएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक पहुँचाएं और जो आपका नेक्स्ट एग्जाम है आपका MHI-04 का, उसकी तैयारी करें। आपको ऑल द बेस्ट।
मैं ट्राई करूँगा जल्दी से जल्दी उसके लिए वीडियो लेकर आऊँ, जिससे आप उसमें भी अच्छे नंबर लेकर आ सके। और ऑलरेडी वीडियोस बनी हुई है MHI-04 की, MHI-05 की, तो आप MA History के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से MHI-05 4 के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से जितनी भी वीडियोस है उसको देखिए, लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियोस देखिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियोस देखिए, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। अगर माइंड में कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, तो आप रेज कर सकते हो कमेंट बॉक्स के अंदर में, रिप्लाई मैं दे दूंगा। मिलते हैं अगले क्लास के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.